So hello everyone, welcome back to the channel. तो जो हमारी सीरीज़ चल रही है जिसमें हम आपका बीएससी सेकंड सेमेस्टर मैथमेटिक्स का जो आपका सिलेबस है, है ना, और जो उसका आपका चैप्टर है बीटा एंड gammafunction, उसे हम सॉल्व कर रहे हैं। और इसी सीरीज़ में आगे बढ़ते हुए आज है आपका यहाँ पे लेक्चर नंबर फाइव, ठीक। तो आज भी हमारे पास जो है एक beta function की बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, तो इसे हमने आज यहाँ पे प्रूव करना है। और जो आपका क्वेश्चन है ये आपका लॉन्ग आंसर टाइप जो आपके क्वेश्चन रहते हैं, जो आपके टेन से फिफ्टीन जो आपके मार्क्स हैं उसकी रेंज में ये वाला क्वेश्चन जो है पूछा जाता है। तो इसे आज हम देखेंगे, बहुत ही ईजी है, है ना, और यहाँ पर इसको अच्छे से समझेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको जो है हाईली रिकमेंड करूँगा कि अगर आपने इस लेक्चर नंबर फाइव से जो आपके पिछले वाले लेक्चर्स हैं अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप पहले उनको जो है कंप्लीट करके आओ। उससे क्या होगा कि आपको इस टॉपिक की और अच्छे से जो है अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर बन जाएगी और ये चीज़ें आपको और भी जो है बेहतर तरीके से समझ में आने वाली हैं, ठीक है। तो टाइम वेस्ट किए बिना आज का जो यहाँ पे लेक्चर है शुरू करते हैं। तो देखो यहाँ पे हमने प्रूव करना है कि बीटा एम एन, ठीक है, हमारे पास एक फंक्शन है beta m n is equals to, है ना, एक्स की पावर जो है m minus one plus x की power n minus one d x upon one plus x की whole power m plus n, ठीक है। और इंटीग्रेशन है यहाँ पे जो आपकी लोअर लिमिट है वो है जीरो और जो अपर लिमिट है वो है वन, ठीक है। तो हमने इस चीज़ को हमें प्रूव करना है, तो ध्यान से समझेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सॉल्यूशन देखते हैं इसका। देखो यहाँ पे आपकी जो है कुछ प्रॉपर्टीज़ यूज़ होने वाली हैं, है ना, उन्हीं का यूज़ करके हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो आपका ये जो आपका यहाँ पे प्रॉपर्टी है इसको हम यहाँ पे प्रूव करेंगे। तो देखो ये वाली जो मैं यहाँ पे अभी प्रॉपर्टी लिखने वाला हूँ, ये वाली प्रॉपर्टी हमने पहले वाले जो लेक्चर्स हैं उनमें यहाँ पर डिस्कस नहीं की हुई है, ठीक है। इसको अभी आप क्या करो फिलहाल याद कर लो, जो अभी आपके आने वाले लेक्चर्स होंगे उसमें हम क्या करेंगे, जो आपकी ये वाली प्रॉपर्टी है इसका भी हम प्रूव करेंगे। तो देखो आपकी जो एक beta function है उसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है, क्या, देखो बीटा एम एन आपका कोई फंक्शन है, ठीक है। तो इसमें क्या, ठीक है, इंटीग्रेशन हो जाएगा आपका यहाँ पे ज़ीरो से इनफाइनाइट, ठीक है, x की power n minus one upon, ठीक है, वन प्लस एक्स की whole power m plus n, ठीक है। और यहाँ पे एक जो है करेक्शन कर लेना, x की पावर m plus one, ठीक है। अच्छा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा dx। ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट एक जो है प्रॉपर्टी है किसकी, beta function की। तो इसे आप जो है अच्छे से यहाँ पे याद कर लो, फिर जो अपने आने वाले लेक्चर्स होंगे उसमें हम क्या करेंगे, जो आपकी ये वाली प्रॉपर्टी है इसका भी प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो इसी का यूज़ करके हमने क्या करनी है, जो आपकी है ना, जो आपका ये वाली beta function की प्रॉपर्टी है इसे हमने प्रूव करनी है। तो देखो इसकी जहाँ पे स्टार्टिंग है वो हम कैसे करेंगे, ठीक है। चलो इसके लिए यहाँ पे लिख देते हैं we know that, we know that, ठीक है, ये चीज़ हमको पता है, आप इस प्रॉपर्टी को याद कर लेना। चलो अब देखो हमने यहाँ पे क्या करना है, अब जो आपका यहाँ पे ये आपकी beta function की जो प्रॉपर्टी है ना, यहाँ पर हम क्या करेंगे कि देखो यहाँ पे जो आपकी लिमिट्स है वो है जीरो से इनफाइनाइट। तो मैं क्या करूँगा, जो आपका ये फंक्शन है पूरा का पूरा ना, ये पूरा का पूरा सेम रहेगा, बस मैं यहाँ पे जो लिमिट्स हैं उनको यहाँ पे चेंज करके ऐड कर रहा हूँ। देखो कैसे ध्यान समझना, ठीक है। मैं आपके यहाँ पे जो है दो इंटीग्रल बना रहा हूँ। देखो पहले की जो लिमिट है वो हो जाएगी जीरो से वन, ठीक है। बाकी जो आपका अंदर का है ना, ये वाला जो पूरा का पूरा फंक्शन है आपका सेम रहने वाला है, एक्स की power m minus one d x one plus x की whole power m plus n, ठीक है। ये चीज़ आपकी पूरी सेम रहेगी। अच्छा, और यहाँ पे ऐड कर देंगे किसको, यहाँ पे देखो ऐड हो जाएगा वन से इनफाइनाइट वाला आपका इंटीग्रल, ठीक है। ये चीज़ जो है आपकी इंटीग्रल की प्रॉपर्टी होती है। मैंने क्या किया, देखो जीरो से इनफाइनाइट थी पहले जो आपकी यहाँ पर लिमिट्स थी, मैंने क्या किया, मैंने जीरो से वन दे दी एक लिमिट और एक दे दी वन से इनफाइनाइट, ठीक है। और दोनों जो आपके इंटीग्रल हैं उनको मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, ठीक है। चलो, और बाकी का जो आपका अंदर का फंक्शन है वो सेम रहेगा, उसमें कोई चेंजिंग हम कर भी नहीं सकते हैं, है ना, और यहाँ पर कोई चेंजिंग होगी भी नहीं। और वन प्लस एक्स की पावर एम प्लस एन, ठीक है। इतनी बात आपको मेरी समझ में आ गई होगी। चलो अब देखो अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, अब हम यहाँ पे ना कुछ चीज़ें एज्यूम करेंगे, ठीक है। अब देखो हम यहाँ पे कुछ चीज़ें एज्यूम जो करेंगे वो हम सिर्फ जो हमारा सेकंड वाला इंटीग्रल है ना, सिर्फ हम इसी के लिए करेंगे। जो आपको यहाँ पे फर्स्ट वाला इंटीग्रल है इसमें हम कोई चेंजिंग नहीं करने वाले हैं, ठीक है। अब देखो कैसे हुआ ये, ध्यान से समझना। यहाँ पर जो आपका एक्स है ना, ठीक है, सिर्फ इसके लिए, हाँ जो आपका ये वाला इंटीग्रल है सिर्फ इसके लिए, ठीक है, इसको इसमें हम कोई जो आपका ये वाला इंटीग्रल है इसमें हम यहाँ पर कोई चेंजिंग नहीं करेंगे। जो आपका सेकंड आपका जो यहाँ पे इंटीग्रल है इसी के लिए हम यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें जो है लेट कर रहे हैं, या फिर जो सारी की सारी चीज़ें उनको हम एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे, let x is equals to one upon y, ठीक है, ये मैंने मान लिया। अच्छा तो अब देखो अगर आपका यहाँ पे x is equals to one upon y है तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ पे इसका क्या कर दूँ, अगर मैं इसका यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन कर दूँ, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, आपको पता है कि जो आपका वन अपॉन वाई होता है उसका जो यहाँ पे जो उसका डिफ्रेंशिएशन होता है वो कितना होता है, वो होता है आपका माइनस का वन अपॉन वाई स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे वाई है तो मतलब वाई के रिस्पेक्ट में वाई तो कितना आ जाएगा डी वाई। इतनी बात आप समझे या फिर नहीं, ठीक है, इतनी बात आपको जो यहाँ पे समझ में आ गई होगी। देखो एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, जो आपका ये सेकंड वाला इंटीग्रल है सिर्फ इसी के लिए हम यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें एज्यूम कर रहे हैं। जो आपका यहाँ पर फर्स्ट वाला इंटीग्रल है जिसकी लिमिट जीरो से वन है, यहाँ पर कोई भी चेंजिंग होने वाली नहीं है, ठीक है। अच्छा तो अब क्या हो जाएगा, देखो जो आपकी एक्स की वैल्यू है और जो आपके यहाँ पे डी एक्स की वैल्यू है इसको हम कहाँ पुट कर देंगे, जो आपका सेकंड जो आपका यहाँ पे सेकंड इंटीग्रल है इसमें हम इसको यहाँ पर पुट कर देंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा जीरो से वन, ठीक है। और एक चीज़, ठीक है, इसको भी यहाँ पे कैंसिल करते हैं। देखो क्या होगा, आपका यहाँ पे x है और यहाँ पे आपका y है। देखो अगर हम यहाँ पे है ना जो हमारा ये वाला इंटीग्रल है इसमें आपका मेन फंक्शन कौन है, x है, पर हमने इस x के जो फंक्शन है उसको हमने y के टर्म्स में चेंज कर दिया है, तो इसका मतलब कि यहाँ पर जो इसकी लिमिट्स है वो भी चेंज होंगी, ठीक है। जो हमारे पिछले वाले लेक्चर्स हैं उसमें हमने जो है लिमिट्स को बहुत बार चेंज किया हुआ है, ठीक है। तो अगर आपने उनको देखा होगा तो आपको जो है मेरी बात एकदम से समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि जो आपका एक्स है उसको हमने वाई के टर्म्स में चेंज किया है, तो जो एक्स की लिमिट है ना वन से इन्फाइनाइट, अब वो भी चेंज होगी। तो देखो कैसे चेंज होगी, ध्यान समझना। देखो हम क्या करेंगे, जो आपकी एक्स की जो लोअर लिमिट वो अभी यहाँ पे क्या है वन है, ठीक है, यहाँ पे वन है। अगर x की लोअर लिमिट वन है तो इसका मतलब कि अगर हम यहाँ पे वन रख देंगे तो इसका मतलब जो y की यहाँ पे लोअर लिमिट है वो भी कितनी हो जाएगी वन, ठीक है ना। हमने यहाँ पे क्या किया, x की जगह वन रख दिया, ठीक। चलो अब क्या होगा, ध्यान समझना। अब जो यहाँ पे x की अपर लिमिट है वो है यहाँ पे इनफाइनाइट, है ना। अच्छा अब हम क्या करेंगे, यहीं पे हम क्या करेंगे, x जो आपका x है उसकी जगह क्या रख देंगे इनफाइनाइट। तो अगर हम x की जगह इनफाइनाइट रखते हैं तो y कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, सीधी सी बात है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपकी y की जो नई लिमिट्स निकल करके आई हैं, लोअर लिमिट हो गई वन और जो अपर लिमिट है वो हो गई इनफाइनाइट, ठीक है।
सॉरी ज़ीरो हो गई, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई हुई, क्योंकि हमने एक्स को वाई के टर्म्स में चेंज किया तो इसका मतलब इसकी यहाँ पर जो लिमिट्स हैं वो भी चेंज होने वाली हैं। चलो अब क्या हो जाएगा, अब देखते हैं इसका जो सोल्यूशन अगले पेज में। तो यहाँ पे ये सारी की सारी वैल्यूज़ जो है हमने निकाल ली थी, ठीक है, है ना। कुछ जो वैल्यूज़ हैं उनको हमने यहाँ पे एज्यूम किया था और कुछ वैल्यूज़ हमने यहाँ पे निकाल ली थी, ठीक है। अब देखो अब हम क्या करने वाले हैं, ये जो हमने सारी की सारी वैल्यूज़ यहाँ पे निकाली है ना, तो देखो जो आपका फर्स्ट इंटीग्रल है इसमें कुछ नहीं करना, जो सेकंड इंटीग्रल है उसमें एक्स की, डी एक्स की और जो हमारी वाई की न्यू लिमिट्स जो है निकल करके आई हैं उनको हम यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है। तो जो आपका पहला इंटीग्रल है उसको हम एज it is उतार देते हैं, तो कितना हो जाएगा, ज़ीरो से वन, ठीक है। देख लेते हैं, एक्स की power m minus one d x upon one plus x की whole power m plus n, ठीक है, यही था। अच्छा यहाँ पे बीच में प्लस का साइन, चलो अब देखो क्या होगा, ध्यान समझना। देखो क्या है, जो आपकी x की पहले जो लिमिट्स थी वो क्या थी, जो लोअर लिमिट थी वो थी वन और जो अपर लिमिट थी वो थी इनफाइनाइट, है ना। अब हमने क्या किया, हमने x को y के टर्म्स में चेंज कर दिया, तो जो आपकी y की जो लोअर लिमिट है वो है वन और जो y की अपर लिमिट है वो है यहाँ पे जीरो, ठीक है। तो अब जो लिमिट्स हैं वो भी चेंज होंगी, ठीक है। लिमिट्स मैंने कैसे निकाली अभी मैंने आपको यहाँ पे भी समझा दिया है। तो जो लोअर लिमिट है वो कितनी हो जाएगी वन और जो अपर लिमिट है वो कितनी हो जाएगी जीरो, ठीक है। इतनी बात आपको मेरी समझ में आ गई होगी। अच्छा अब देखो आप क्या करेंगे, अब यहाँ पे देखो क्या है, x की पावर जो है m minus one, ठीक है, और जो x है उसको हमने यहाँ पे एज्यूम किया है वन अपॉन वाई, तो x की जगह कितना आ जाएगा वन अपॉन वाई, है ना, और वन अपॉन वाई की होल पावर कितनी हो जाएगी एम माइनस वन, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलो अब देखते हैं कि जो इसका यहाँ पे डेनोमिनेटर है इसमें क्या है, ठीक है। देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या है वन प्लस एक्स की whole power m plus n, तो यहाँ पे भी एक्स है, तो इस एक्स की जो है यहाँ पर आपका एक्स है इसकी जगह भी कितना आ जाएगा वन अपॉन वाई, ठीक है। तो इसको भी यहाँ पर पुट कर देते हैं, कितना हो जाएगा one plus one upon y की होल पावर कितना हो जाएगा एम प्लस एन, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, सिंपल है। अच्छा अब देखो यहाँ पे dx भी है ना, है ना, और जो dx है उसकी वैल्यू भी हमारे पास है, dx की वैल्यू कितनी है माइनस का वन अपॉन वाई स्क्वायर, ठीक है, डिफरेंशिएट करके हमने निकाली थी, तो यहाँ पे जो dx है उसकी वैल्यू भी रख देंगे माइनस का वन अपॉन वाई स्क्वायर, और कितना आ जाएगा dy भी हमारा साथ में आ जाएगा, ठीक है। इतनी बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी। चलो अब देखो अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे है ना जो ये y है और जो ये वन है, ठीक है, तो इसके नीचे हम वन मान लेंगे और वन और y का क्या ले लेंगे एलसीएम ले लेंगे, तो चलो इसे कर लेते हैं, ठीक है। है सिंपल ये वाला क्वेश्चन, बस अगर आप इसे जो है स्टेप बाय स्टेप करेंगे तो बहुत ईजी आपको ये लगने वाला है, ठीक है। एक्स की पावर कितना हो जाएगा m plus one d x, ठीक है। जो आपका पहला इंटीग्रल है इसमें हमने कोई चेंजिंग नहीं करनी है, ठीक है, क्योंकि ये आपका जो है जो आपका क्वेश्चन है उसके हिसाब से पहले से ही परफेक्ट है, ठीक है। तो एम प्लस एन प्लस कितना हो जाएगा है ना, जो आपकी लोअर लिमिट है वो है वन और जो अपर लिमिट है वो है ज़ीरो, ठीक। यहाँ पर हो जाएगा वन अपॉन वाई की whole power m minus one, ठीक है, माइनस का वन अपॉन वाई स्क्वायर और कितना आ जाएगा डी वाई, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो डेनोमिनेटर इसमें क्या चेंजिंग होगी, ठीक है, इसका एलसीएम आ जाएगा तो कितना आ जाएगा y plus one upon y का होल की, की जो पावर है वो कितनी हो जाएगी एम प्लस एन, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलो अब देखो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपका जो है माइनस का साइन है ना, तो ये चला जाएगा आपके इंटीग्रेशन के साइन के बाहर, तो प्लस माइनस कितना हो जाएगा आपका यहाँ पर माइनस हो जाएगा, है ना। तो इसे भी यहाँ पर कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा ज़ीरो से वन एक्स की power m minus one d x upon one plus x की पावर एम प्लस एन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। अच्छा ये हो जाएगा वन से ज़ीरो, ठीक है। अच्छा अब देखो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये देखो ये आपका y plus one है और यहाँ पे है ना, देखो यहाँ पे y plus one की जो पावर है वो भी m plus N है और जहाँ पे y है इसकी पावर भी क्या है m plus N है। तो हम क्या करेंगे इसको और इसको, ठीक है, y plus one को और y को दोनों को जो उसकी पावर है अलग अलग यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा वन अपॉन वाई की whole power m minus one और ठीक है, अब ये जो है माइनस का साइन तो बाहर चला गया है, तो अब ये क्या रह जाएगा सिर्फ वन अपॉन वाई स्क्वायर, ठीक है, माइनस का नहीं होगा, माइनस का साइन हमने पहले ही बाहर शिफ्ट कर दिया, ठीक है। अच्छा अब देखो क्या करेंगे, इस y plus one को और इस y को दोनों को इसकी पावर जो है अलग अलग दे देंगे। तो y plus one की होल पावर कितनी हो जाएगी m plus N, ठीक है, और अपॉन में जो y है इसकी पावर भी कितनी हो जाएगी m plus N, ठीक है। अब देखो अब क्या होगा, जो आपका यहाँ पे y की पावर m plus N है ये कहाँ चल जाएगा, ऊपर आपका जो है ऊपर आपका कहाँ चल जाएगा, न्यूमरेटर में चला जाएगा। और उसके बाद देखो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे y है ना इसकी पावर कितनी है m minus one, तो ये क्या हो जाएगा, ये चल जाएगा आपका जो यहाँ पे डेनोमिनेटर में, और जो आपका यहाँ पे क्या है y की पावर m plus one ये चल जाएगा आपका यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे न्यूमरेटर में, ठीक है।
तो आप करेंगे।
एकदम बेसिक है, बेसिक मैथमेटिक्स मैंने यहाँ पे यूज़ की हुई है, ठीक है। जीरो से वन ये तो चेंज होगा नहीं, अपॉन वन प्लस एक्स की पावर m plus N और कितना हो जाएगा डी एक्स, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका माइनस साइन इंटीग्रेशन वन से ज़ीरो। अच्छा देखो क्या हो जाएगा, ये y की पावर m minus one चला जाएगा नीचे है ना डेनोमिनेटर में, और y की पावर m plus one चल जाएगा ऊपर जो है न्यूमरेटर में, ठीक है। तो क्या आ जाएगा y की power m plus n upon में, ठीक है, ये वाला तो पहले से ही डेनोमिनेटर में y plus one की पावर m plus N, ठीक है, ये वाला पहले से ही आ जाएगा डेनोमिनेटर में। अच्छा और ये चीज़ जो है y की पावर m minus one ये भी कहाँ जाएगी डेनोमिनेटर में, y की पावर m minus one, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अच्छा देखो साइड में कौन है, वन अपॉन वाई स्क्वायर भी है, तो इसको भी यहाँ पे लिख देते हैं वन अपॉन वाई स्क्वायर, ठीक है। और इसके साथ कौन है आपका यहाँ पे डी वाई भी साथ में चल रहा है, ठीक है। इतनी बात आपको यहाँ पे मेरी समझ में आ गई होगी। चलो अब देखो आप क्या करेंगे, आगे इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, ठीक है। जीरो से वन एक्स की power m minus one, one plus x की power m plus n d x, ठीक है, ये चीज़ तो सेम रहेगी। अच्छा अब देखो माइनस वन से ज़ीरो, ठीक है। अच्छा अब देखो अब यहाँ पे क्या होने वाला है, ध्यान समझना। देखो यहाँ पे क्या है, y की पावर m minus one है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको फिर से कहाँ भेज दूंगा, ऊपर जो है इसको मैं फिर से जो है ऊपर न्यूमरेटर में भेज दूंगा। और आपको पता है कि जब भी हम किसी फंक्शन को है ना कहते हैं न्यूमरेटर से जो है डेनोमिनेटर में भेजते हैं या फिर जो है डेनोमिनेटर से दोबारा न्यूमरेटर में भेजते हैं, तो जो उसकी पावर का साइन है वो क्या होता है, चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होगी। तो देखो क्या हो जाएगा, y की पावर m plus N यहाँ पे पहले से है और ये देखो y की पावर m minus one है ना, तो इसको मैं फिर से कहाँ से मैं इसको फिर से कहाँ भेज रहा हूँ, जो है न्यूमरेटर में भेज रहा हूँ। तो क्या हो जाएगा, ये y की पावर माइनस का m हो जाएगा, ठीक है, है ना। इसी आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि देखो यहाँ पे जो m है वो के वो यहाँ पे किसका है, प्लस का है। तो अगर मैं इसको फिर से कहाँ भेज दूंगा, जो है न्यूमरेटर में भेज दूंगा, तो इसकी जो पावर का साइन है वो चेंज हो जाएगा, तो m जो है किसका हो जाएगा, माइनस का, ठीक है। अच्छा यहाँ पर हो जाएगा y plus one की whole power m plus n, ठीक है, तो चल ही रहा है अपना। और यहाँ पे क्या है, वन अपॉन वाई स्क्वायर और कितना आ जाएगा डी वाई, ठीक है। चलो तो यहाँ तक जो अपना क्वेश्चन है वो सॉल्व हो गया था। मैंने यहाँ पे क्या किया था, जो आपका वाई है इसको मैंने ऊपर भेज दिया था दोबारा से न्यूमरेटर में, और उसकी वजह से जो इसकी पावर है उसके आगे जो है माइनस का साइन आ गया था। चलो अब देखो अब क्या होगा, ठीक है, यही सेम चीज़ ना, है ना, जो हमने यहाँ पे वाई की पावर एम माइनस वन के साथ किया, यही सेम चीज़ जो है हम यहाँ पे क्या करेंगे वाई स्क्वायर के साथ, ठीक है। अब देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या है जो आपका वाई स्क्वायर है ना, तो अगर मैं इस वाई स्क्वायर को कहाँ भेज दूंगा, इसको भी अगर मैं न्यूमरेटर में भेज दूंगा तो इसकी पावर भी कितनी हो जाएगी, वाई की पावर माइनस का टू हो जाएगी, ठीक है। चलो इस तो ये भी कर देते हैं, तो कितना हो जाएगा जीरो से वन, ठीक है, ये तो आपका सेम ही रहने वाला है, अपॉन वन प्लस एक्स की whole power m plus n और कितना हो जाएगा डी एक्स, ठीक है। और यहाँ पर माइनस का साइन जीरो से वन से ज़ीरो, ठीक है, वन से ज़ीरो, यहाँ पर हो जाएगा वाई की power m plus n, y की पावर, अब देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो है माइनस के साइन की जो मल्टीप्लाई इस एम के साथ भी हो जाएगी और वन के साथ भी हो जाएगी, तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे माइनस का एम और प्लस का कितना हो जाएगा वन, है ना, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। अब देखो ये जो वाई है इसको भी हम भेज देंगे ऊपर न्यूमरेटर में, तो कितना हो जाएगा वाई की पावर माइनस टू और कितना आ जाएगा डी वाई, ठीक है। और जो यहाँ पर डेनोमिनेटर है उसमें क्या है वन प्लस वाई की पावर एम प्लस एन, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलो अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वाई, वाई और वाई तीनों के तीनों जो आपके बेसिस हैं वो सेम है और तीनों के तीनों किसमें आपके जो है मल्टीप्लाई में है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि जो तीनों की पावर है वो क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी, ठीक है। चलो ये तो आपका सेम ही रहने वाला है, तो यहाँ पे है ना सेम का यहाँ पे साइन लगा देते हैं, ठीक है, इसमें कोई चेंजिंग होगी नहीं, बार बार लिखने का कोई मतलब बनता नहीं है। वन से जीरो। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी वाई, यहाँ पे भी वाई और यहाँ पे भी वाई, तो इनकी पावर ऐड हो जाएगी तीनों की, तो क्या हो जाएगा वाई की पावर एम प्लस एन और यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस एम प्लस वन और माइनस का कितना हो जाएगा टू, ठीक है, और कितना आ जाएगा डी वाई, ठीक है। अच्छा अपॉन में कितना आ जाएगा वन प्लस वाई की पावर कितना आ जाएगा एम प्लस एन, ठीक है। अब देखो क्या हो जाएगा, ये एम और एम से एम जो है कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे जो है वन प्लस का और जो है टू माइनस का, तो कितना आ जाएगा माइनस का वन आ जाएगा, ठीक है। चलो अब इसे लिख देते हैं, जीरो से वन एक्स की power m plus m minus one, one plus x की पावर एम प्लस एन हो जाएगा, ठीक है, माइनस का वन से ज़ीरो और यहाँ पे कितना आ जाएगा वाई की पावर एन माइनस वन और कितना आ जाएगा d y upon one plus y की whole power m plus n, ठीक है, इतना आ जाएगा, इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलो अब देखो क्या होगा, अब हम यहाँ पे जो एक प्रॉपर्टी यूज़ करने वाले हैं इंटीग्रल्स की, क्या क्या प्रॉपर्टी होती है देखो ध्यान सुनना, ठीक है। मान लो आपके जो है यहाँ पे एक इंटीग्रल है जिसकी लिमिट है ए से बी, ठीक है, फंक्शन मान लेते हैं एफ एक्स और डी एक्स, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि वहाँ पे जो है माइनस का साइन अगर हम यूज़ कर लें तो क्या हो जाता है कि जो आपके यहाँ पर लिमिट्स है ना वो चेंज हो जाती हैं, ठीक है। पहले क्या थी ए से बी, अब क्या हो जाएगी बी से ए, ठीक है, एफ एक्स डी एक्स। तो देखो आपका यहाँ पे वही सेम चीज़ दिखाई दे रही होगी, यहाँ पर आपका क्या है माइनस का साइन है, ठीक है। अच्छा और यहीं पे हम इस प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। देखो क्या होगा, यहाँ पे देखो आपका क्या है माइनस का साइन है ना, तो हम क्या करेंगे इस माइनस का साइन को रिमूव कर देंगे और यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस का साइन, और जैसे ही हम यहाँ पर माइनस का साइन रिमूव करके प्लस का साइन लाएंगे तो जो आपकी लिमिट्स हैं ये भी क्या है वन से जीरो है, है ना, वन टू जीरो है, तो क्या हो जाएगी जीरो टू वन, ठीक है। मतलब जो आपकी लिमिट्स है वो क्या हो जाएंगे चेंज, ठीक है। अगर हम यहाँ पर माइनस का साइन यूज़ करते तब भी वही सेम चीज़ होती है। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं माइनस का साइन रिमूव कर रहे हैं, तो अभी क्या है बी से ए है, तो अगर हम माइनस का साइन रिमूव कर देंगे तो क्या हो जाएगी लिमिट्स ए से बी, ठीक है, मतलब उसका जो है लिमिट्स का रेसिप्रोकल हो जाएगा, ठीक है। चलो तो क्या हो जाएगा ज़ीरो से वन एक्स की power m minus one upon one plus x की पावर एम प्लस एन, ठीक है, डी एक्स, यहाँ पे भी डी एक्स आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो प्लस का साइन आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, है ना। अभी लिमिट जो चल रही थी वन से जीरो चल रही थी, अब क्या हो जाएंगी जीरो से वन, क्योंकि हमने यहाँ पे जो है इंटीग्रल की प्रॉपर्टी का यूज़ कर लिया, ठीक है। और बाकी चीज़ें आपके यहाँ पे सेम ही रहेंगी, वाई की power n minus one d y और क्या हो जाएगा वन प्लस वाई की पावर एम प्लस एन, ठीक है। चलो अब देखो क्या होगा, ध्यान सुनना मेरी बात को। अब हम यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे इंटीग्रल की। देखो वाली प्रॉपर्टी क्या होती है, ठीक है। देखो वो प्रॉपर्टी क्या कहती है कि अगर आपका जो है यहाँ पे इंटीग्रल है कि एफ एक्स डी एक्स के फॉर्म में, तो हम उसको यहाँ पे एफ वाई डी वाई के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक शर्त एक ही होनी चाहिए कि यहाँ पे जो लिमिट्स हैं, है ना, अगर हमने यहाँ पे जो एक्स की लिमिट्स हैं उनको अगर हमने वाई के टर्म्स में चेंज कर दिया तो हम जो वाई है उसकी जगह एक्स लिख सकते हैं, या फिर जो एक्स है उसकी जगह हम वाई लिख सकते हैं। तो आपको पता है कि जो आपकी यहाँ पे एक्स की जो लिमिट्स थी उनको हमने पहले ही वाई के टर्म्स में चेंज कर दिया था, तो उसकी हमको यहाँ पे जो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब जो आपका ये वाला फंक्शन है, जो आपका ये वाला इंटीग्रल है, इसमें हम वाई की जगह एक्स बड़ी आसानी से रख सकते हैं, क्योंकि जो आपकी एक्स की लिमिट है उनको हमने पहले से ही वाई के टर्म्स में चेंज किया हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे जहाँ जहाँ वाई है वहाँ वहाँ कितना आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं इस अगले पेज। यहाँ तक जो है ना क्वेश्चन है वो सॉल्व हो गया था, ठीक है। और हमने जो है प्रॉपर्टी का यूज़ किया था जिससे कि हम वाई की जगह क्या पुट कर सकते हैं, अब एक्स पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो कर देते हैं यहाँ पे, तो कितना हो जाएगा, ज़ीरो से वन एक्स की power m minus one, one plus x की power m plus n d x plus zero से वन, ठीक है। वाई है तो कितना आ जाएगा, एक्स की power n minus one upon one plus y है तो कितना हो जाएगा, वन प्लस एक्स की पावर एम प्लस एन, ठीक है। और डी वाई है तो इसकी जगह भी कितना आ जाएगा, डी एक्स आ जाएगा, ठीक है। चलो अब अपना जो है आंसर आने वाला है, ठीक है, एक स्टेप और बचा हुआ है। तो देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है वन प्लस एक्स की पावर एम प्लस एन और यहाँ पे वन प्लस एक्स की पावर एम प्लस एन है, तो दोनों का क्या ले लेंगे, यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। जो आपका यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड चल रहा था वो आपको पता है कि क्या चल रहा था, बीटा एम एन, ठीक है, हमने स्टार्टिंग से ही लिया था, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो कितना आ जाएगा, वन प्लस एक्स की पावर एम प्लस एन आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो दोनों के इंटीग्रल सेम है तो इंटीग्रल भी एक ही दे देते हैं दोनों को, ठीक है ना, ज़ीरो से वन, ठीक है। अच्छा अब देखो यहाँ पे क्या होगा, अब हम यहाँ पे जो एलसीएम ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स की पावर एम माइनस वन, ठीक है, डी एक्स डी एक्स दोनों में सेम है तो ये भी हो जाएगा, और ये दोनों ऐड हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स की पावर एन माइनस वन, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, और साथ में क्या हो जाएगा, डी एक्स, ठीक है। तो ये हो गया। और अगर हम ध्यान से देखें तो ये आपकी वही वाली प्रॉपर्टी है, ठीक है, Beta function की, जिसे हमने यहाँ पे प्रूव करना था, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं proved, ठीक है। तो ये आपकी प्रॉपर्टी थी, ठीक है, एक बार मैच कर लेते हैं, देखो, ठीक है, ये आपकी जो है प्रॉपर्टी थी, इसे हमने यहाँ पे Beta function के लिए यहाँ पे प्रूव करना था और ये आपका यहाँ पे प्रूव हो गया, ठीक है। तो आपका थोड़ा सा जो यहाँ पे लेंदी क्वेश्चन था, पर है ना काफ़ी इजी था। अगर आप इसे जो है स्टेप बाय स्टेप जो है समझते हैं तो बहुत ही ईजी आपका ये क्वेश्चन होने वाला है। तो I hope आपको इस वीडियो से कुछ भी समझ में आया होगा। अगर आप इस वीडियो से कुछ भी सीख करके जाते हैं तो आप जो है वीडियो को लाइक ज़रूर से कर सकते हैं और चाहें तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और इसी टाइप का बीएससी रिलेटेड कंटेंट देखने के लिए आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। मैं इसी टाइप के जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं उनको मैं डालता रहता हूँ। So thanks for watching.